और बड़े ख़बर इस वक्ति आपको दे दें चैंपियंस टॉफी में बेहत बुरी हार का सामना करना पड़ा है यहाँ पर टीम इंडिया को 180 रनों से पाकिस्तान की टीम ने टीम इंडिया को चैंपियंस टॉफी के फारनल मुकाबले में हरा दिया है इतनी बुरी हार की उम चैंपियंस टॉफी में टीम इंडिया को करना पड़ा है पाकिस्तान के हाथो भारत की बेहत शर्मनाक हार इस तरह की हार जिसकी उमीद आज कत्ते नहीं की जा रही थी यह वो टीम थी जिसने 124 रनों से लीग मुकाबले में हराय था लेकिन आज ताश के पत्तों की तरह हम पाकिस्तान की टीम ने खड़ा किया था उसको पार नहीं कर पाई पाकिस्तान के हाथो भारत की ये शर्मनाक हार पाकिस्तान ने चैंपियंस टॉफी जीत ली है डिफेंडिंग चैंपियं थी टीम इंडिया लेकिन वो अपनी टॉफी को बचा नहीं पाई और इस तरह से भ वहें शर्मा का वराट कोहले का ये हमारे वो बलेबाज रहे जिन से आज बहुत अच्छी उम्मीत की जा रही थी। वहें बलेबाजी देखें पाकिस्तान की टीम की पचासो और में फकर जमाने एक सो चौदा रन बनाए अज़ार अली ने उनसट रन बनाए मुहमद हफीज ने सतावन रन बनाए जबकि गेंदबाजों का प्रदर्शन भारती टीम का हादिक पानिया भूमने शर्केदार और ये हैं भारत के हार के मुझरिम जिनके चेहरे इस वक्त आप टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं रोयशर्मा तुरंट आए और तुरंट चले गए शिकरदवन एकीस रन बनाकर आउट हुए वराट कोहली पाश रन बनाने के बाद पविलन लोड गए युवराज सिंग कोशिस जरूर की हाला कि 22 रन बनाने के बाद युवराज भी आउट हो गए महेंदर सिंग धोनी से बहुत उम्मीद थी लेकिन धोनी चार रन बनाके आउट हो गए और केदार जाधब 9 रन बनाने के बाद ये तो बैट्समेन रहे लेकिन ये हम आपको दिखा रहे हैं वो म कि कौन पाकिस्तान की बल्ले बाजी को ज़्यादा सपोर्ट कर रहा है कम से कम आकड़े तो ये ही बताते हैं और यहाँ पर हम आपको दिखा रहे हैं टेम इंडिया की मैश आने की वज़े टोजीत कर पहले गेंद बाजी का फैसा गलत साबित हुआ है यहाँ पर टीम इंड आपको रखे आगे